Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के दिन लेके आया हूं कल के लिए दो बेहतरीन स्टॉक जो आप लोगों को एक जोरदार और एक शानदार प्रॉफिट देने वाले हैं। उससे पहले जो भी हमारे ट्रेडर्स हैं जिनको भी Nifty, Bank Nifty और स्टॉक ऑप्शन में भरपूर पैसा बनाना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में upstox and Angel broking का लिंक दिया है, जाइए वहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट तरीके से demat account open करवाइए और हमारे प्रीमियम टेलीग्राम में ऐड होके काफ़ी अच्छा खासा पैसा कमाइए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आप लोगों को मार्केट अपडेट देता हूँ। तो आज का आप मार्केट अपडेट देख सकते हो दोस्तों। आज मार्केट में कुछ भी मूवमेंट नहीं हुआ, ऐसा लग रहा है मार्केट आज खुला ही नहीं था, ठीक है। मतलब मार्केट जिस प्राइस पे कल क्लोज हुआ था उसी प्राइस पे आज भी क्लोज हुआ है। आप देख सकते हो बाईस स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे और अट्ठाईस स्टॉक ऐसे थे दोस्तों जो हमें नेगेटिव देखने को मिले हैं। तो ट्रेडर्स यहाँ पर आप देख सकते हो top gainer and top loser की लिस्ट है। काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनियां जो आज टॉप गेनर में नहीं, बहुत कम है ऐसा लग रहा था मार्केट में वॉल्यूम, क्योंकि दोस्तों देखिए अभी वीकेंड चल रहा है तो उतना कुछ खास वॉल्यूम नहीं देखने को मिल रहा मार्केट में, जिसके कारण मार्केट भी बहुत धीरे धीरे ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। जैसे आपने देखा होगा आज से पाँच से छः दिन पहले कितना शानदार मूवमेंट कर रहा था, पुल बैक आता है, पुल बैक के बाद फिर से बाउंस बैक आता है, उसी प्रकार से नॉर्मल सा मूवमेंट आपको देखने को मिल रहा है मार्केट में, ठीक है। तो अभी हल्का सा इसी प्रकार से यह हफ्ता पूरा चलेगा। ये वीकेंड खत्म होगा करीबन पाँच जनवरी के बाद, then उसके बाद फिर से हमें वॉल्यूम देखने को मिलेगा मार्केट में, ठीक है। तो चलिए अपन चलते हैं फर्स्ट स्टॉक पे। प्रॉपर तरीके से टारगेट आपको स्टॉप लॉस बताऊंगा, प्रॉपर नोट डाउन करके चलना। किसी भी स्टॉक से रिलेटेड चीजें पूछना है कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करिए, आपकी कमेंट्स का प्रॉपर तरीके से रिस्पॉन्स दिया जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों IT sector की दिग्गज कंपनी जिसका नाम है टीसीएस। टीसीएस का हम क्या मोमेंटम देख सकते हैं आज की डेट में देखेंगे तो करीबन डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, करीबन पॉइंट में देखेंगे चौवालीस से पैंतालीस पॉइंट की, ठीक है। अगर मैं क्लोजिंग बेस पे बताता हूं प्राइस तो अट्ठाईस सौ चौंसठ रुपये देखने को मिल रहा है। प्रीवियस क्लोज देखेंगे तो उनतीस सौ नौ रुपये तीस पैसे। स्टॉक ओपन हुआ दोस्तों उनतीस सौ रुपये पे, हाई वहां पर देखने को मिल रहा है उनतीस सौ पाँच रुपये लगभग। मगर मैं देखूं तो स्टॉक गैप डाउन ओपनिंग हुआ था, उसके बाद हाई भी लगा है उनतीस सौ पाँच और लो लगा रहा है उनतीस सौ पैंतालीस। लगभग अगर देखा जाए तो पचास से साठ पॉइंट का मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है स्टॉक में, ठीक है। वॉल्यूम की बात करता हूं तो नॉर्मल सा मात्र चालीस लाख क्वांटिटी का, ज़्यादा कुछ वॉल्यूम नहीं। आप देख सकते हो बावन वीक का हाई और बावन वीक का लो कंपैरिजन कर सकते हो कितना गैप देखने को मिल रहा है, ठीक है। और वहीं आप लोगों को अगर मैं बात करता हूं दोस्तों डिलीवरी पैटर्न की, तो आप देख सकते हो fifty eight point one six percent की डिलीवरी पैटर्न है। क्वांटिटीज़ में देखेंगे तो करीबन तेईस लाख पचास हज़ार दो सौ बीस क्वान्टिटी हमें यहाँ पर डिलीवरी उठाते हुए देखने को मिली है। मतलब काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर इंट्राडे का जो डाटा है वो मेंटेन होते हुए देखने को मिला है। अब अपन चलते हैं दोस्तों चार्ट पे, क्या मोमेंटम मिलेगा ये भी देख लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों टीसीएस का जो चार्ट पैटर्न है वो काफ़ी वन साइडेड फॉल वाला दिखा रहा है, ठीक है। शुरू से ही मतलब अगर देखा जाए तो प्रॉफिट बुकिंग स्टॉक में चालू हो चुकी थी, थोड़ा सा पुल बैक यहाँ पर देखने को मिला था, लेकिन फिर से हमें थोड़ा सा गिरावट स्टॉक में देखने को मिली और काफ़ी हैवी क्वान्टिटी और काफ़ी हैवी जितना भी वॉल्यूम था दोस्तों उसने पूरी तरीके से सेलिंग प्रेशर बनाया स्टॉक में। और चार्ट में आखिरी का मूवमेंट भी देखेंगे तो गिरते हुए देखने को मिल रहा है। पाँच दिन की अगर मैं बात करता हूँ हाई पोजीशन से स्टॉक में गिरावट आई करीबन सवा परसेंट से ज़्यादा की। छः महीने में तो काफ़ी इंटरेस्टिंग रिटर्न दिया है, लेकिन इंट्राडे में तो ये है कि दोस्तों हो सकता है कल की डेट में ये स्टॉक में हमें गिरावट कंटिन्यूसली देखने को मिल सकती है, क्योंकि जिस प्रकार से लेवल में मोमेंटम आया है, चार्ट पैटर्न पे जिस प्रकार से चीज़ें दिख रही है, आज ग्रीन कैंडल से ज़्यादा रेड कैंडल दिख रही है और जो रेड कैंडल है ना उनमें वॉल्यूम भी काफ़ी हैवी है, तो जिसके कारण क्या हमें सेलिंग प्रेशर अलग ही इस स्टॉक पे देखने को मिल रहा है। हो सकता है कुछ कारणवश, हो सकता है टेक्निकल इशू, हो सकता है फंडामेंटल इशू, ठीक है। तो चलिए अब उसके बेस पे अपन target and stop loss note down कर लेते हैं। तो प्रॉपर तरीके से नोट डाउन करेगा दोस्तों टारगेट एंड स्टॉप लॉस, ठीक है। तो देखिए सेलिंग प्रेशर के साथ हम स्टॉक को सेल करेंगे करीबन अट्ठाईस सौ पचास रुपये के लेवल से। थोड़ा दूर रखते हैं, अगर गिफ्ट डाउन ओपनिंग भी होता है तो पोजीशन मिलेगी। और फटाक से अगर टारगेट बुक करना है, प्रॉफिट बुक करना है तो लगभग आप अट्ठाईस सौ पैंतीस रुपये पे बुक कर सकते हो, या इससे पहले भी आप प्रॉफिट बुक करके चल सकते हो, ठीक है। जिसके अकॉर्डिंग अपना क्या रहेगा कि यहाँ पर मोमेंटम काफ़ी अच्छी तरीके से मेंटेन होते हुए देखने को मिलेगा। अब थोड़ा बड़ा स्टॉक है तो स्टॉप लॉस भी अपन थोड़ा बड़ा भी रखते हैं, लगभग अट्ठाईस सौ साठ रुपये का अपन स्टॉप लॉस लेके चलते हैं। अट्ठाईस सौ साठ अगर ब्रेक होता है तो डेफिनेटली जो क्लोजिंग प्राइस है, जो स्टॉक का मतलब हाई प्राइस है, वो भी हमें ब्रेक होते हुए देखने को मिलेगा अपसाइड। लेकिन ऐसा लग नहीं रहा है क्योंकि सेलिंग प्रेशर काफ़ी हैवी है, ठीक है। तो आप लोगों ने नोट डाउन किया होगा, ठीक है। और Nifty Bank Nifty लेवल के लिए आप डीमेट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जाइए फटाफट से, और काफ़ी अच्छा तरीके से वहाँ पर मोमेंटम जनरेट होता है। अब चलिए सेकंड स्टॉक के ऊपर लेके चलता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेकंड स्टॉक है दोस्तों बैंकिंग सेक्टर से, जिसका नाम है कोटक महिंद्रा Bank, ठीक है। देखिए तो इसमें भी करीबन सवा परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है। उन्नीस सौ पंचानवे रुपये पे क्लोज हो रहा है, करीबन बाईस से तेईस पॉइंट की। प्रीवियस क्लोज दो हज़ार सत्रह रुपये, ओपन हुआ स्टॉक दोस्तों दो हज़ार सोलह रुपये, हाई लगा रहा दो हज़ार अठारह रुपये पिचहत्तर पैसे और लो लगा रहा दोस्तों उन्नीस सौ सत्तासी रुपये। मतलब स्टॉक में अप्रॉक्सीमेट तीस से चालीस पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिला है। Trade volume number of share की अगर मैं बात करता हूं तो आप देख सकते हो सत्ताईस लाख चौरानवे हज़ार क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड होते हुए देखने को मिल रही है। बाकी तीस दिसंबर दो हज़ार बीस का स्टॉक का बावन वीक का हाई था, जो आप देख सकते हो करीबन दो हज़ार सत्ताईस रुपये था, जो एक ही दिन में ब्रेक हो सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। तो इसको फोकस में रख के चल सकते हो।
काफ़ी जल्दी हमें नया बावन बिग का हाई देखने को मिलेगा और उसके पीछे लेकिन 2021 लग जाएगा। बाकी बावन बिग का लो आप देख सकते हो 1001 का है जो 19 मार्च 2020 का है। अगर मैं आप लोगों को बताता हूँ यहाँ पर डिलीवरी पैटर्न, तो आप देख सकते हो 41.46% की डिलीवरी है। क्वांटिटी में देखेंगे तो ग्यारह लाख अट्ठावन हज़ार आठ सौ इक्कीस क्वांटिटी देखने को मिल रही है। मतलब जो इंट्राडे का डाटा है वो काफ़ी अच्छी तरीके से स्टॉक में मेंटेन होते हुए देखने को मिल रहा है। अब अपन चलते हैं क्या मोमेंटम मिल सकता है इस स्टॉक में, वो अपन चार्ट पे चल के देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों कोटक महिंद्रा Bank में भी फॉल आया, लेकिन उसको रिकवरी भी काफ़ी अच्छी तरीके से किया स्टॉक ने। सेम अगर देखेंगे तो यहाँ तक तो कंटिन्यूसली आपको देखने को मिलेगा, इस इस पोजीशन पे देख सकते हो आप करीबन गिरावट आपको इस लेवल तक देखने को मिल रही है, लेकिन यहाँ तक तो रिकवरी चांस हुआ था, लेकिन फिर से फॉल आया, मतलब सेलिंग प्रेशर बना है, लेकिन आखिरी में थोड़ा सा रिकवरी हुआ है। लेकिन वो अगर उसका चार्ट पैटर्न ढंग से देखेंगे आप तो आपको किस प्रकार झुकते हुए देखने को मिल रहा है, इस प्रकार से बनते हुए देखने को मिल रहा है ऐसे करके। तो इससे क्या हो रहा है कि ऐसा लग रहा है कि स्टॉक घूम फिर के एक सपोर्ट लेवल बना सकता है कल की डेट में भी, क्योंकि सेलिंग प्रेशर पूरे मार्केट में ही दिख रहा है, ठीक है। क्योंकि अगर देखा है स्टॉकों में तो काफ़ी ज़्यादा गिरावट है, ठीक है। पाँच दिन के अगर मोमेंटम की बात करता हूँ तो तीन परसेंट की तेज़ी हमें इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। एक महीने में देख सकते हो, और छः महीने की अगर ग्रोथ पैटर्न की बात करता हूँ सैंतालीस से अड़तालीस परसेंट का मूवमेंट किया है स्टॉक ने। तो देखिए इस स्टॉक में भी ट्रेडर्स सेलिंग प्रेशर अलग ही दिख रहा है, ठीक है, काफ़ी हैवी वॉल्यूम के साथ, ठीक है। हैवी वॉल्यूम के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ कुछ जो कैंडल्स है, ठीक है, उनमें ज़्यादातर के देखने को मिल रहा है, और ये सभी कैंडल रेड है। इसके कारण ये है कि जो फ्यूचर ट्रेडिंग हुई है, ठीक है, सबसे पहली बात वो काफ़ी एक्टिव तरीके से देखने को मिली है, ठीक है। तो अपन चलते हैं इसके भी टारगेट एंड स्टॉप लॉस जानने हैं। तो इसका भी target and stop loss note down करेगा दोस्तों प्रॉपर तरीके से, ठीक है। स्टॉक ने लो लगाया, यहाँ पर आप देख सकते हो करीबन उन्नीस सौ सत्तासी रुपये का, तो हम स्टॉक को करीबन उन्नीस सौ पिचासी रुपये से सेल करेंगे, ठीक है। यहाँ पर अपने को थोड़ा सा मोमेंटम मिल सकता है। टारगेट की मैं बात करता हूँ तो लगभग उन्नीस सौ सत्तर, इसका भी पंद्रह पॉइंट का लेके चलेंगे। टारगेट भी हम लेके चल रहे हैं इतना, तो हम स्टॉप लॉस भी लेके चलेंगे लगभग दो हज़ार का, मतलब जो हमारा आर आर रेशियो रहेगा ना वो वन इस टू वन का लेके चलेंगे। इसमें क्या रहेगा, पंद्रह पॉइंट का टारगेट और पंद्रह पॉइंट का एस एल, क्योंकि स्टॉक थोड़ा सा रिवर्सल भी लेता है, जैसे गिरावट हुई एक तो एकदम से ऊपर भी जा सकता है। अब इस बीच में अगर आपको दस पॉइंट, पाँच पॉइंट, सात पॉइंट का प्रॉफिट मिलता है तो आप वो भी बुक करके चलेगा, क्योंकि वो समझदारी अगर कर लेते हैं तो पूरा प्रॉफिट अपना रुक जाता है। अगर टारगेट का वेट कर रहे हो, टारगेट अगर नहीं जा रहा है, दो बार तीन बार उसने करेक्शन दिया, चौथी बार भी दिया लेकिन वो वहाँ तक पहुँच नहीं पा रहा, तो फिर प्रॉफिट बुक कर लीजिए, ठीक है, ज़्यादा देर वेट मत करिए करें, ठीक है। तो ये है दोनों स्टॉक, दोनों स्टॉक बाई साइड के हैं दोस्तों, वो सॉरी सेल साइड के हैं, एक कोटक महिंद्रा Bank और एक टीसीएस, दोनों ही दोस्तों अच्छे अच्छे सेक्टर के स्टॉक है जिसमें आप लोगों को काफ़ी अच्छी तरीके से मोमेंटम मिलेगा, ठीक है।
तो चलिए दोस्तों अब इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। वीडियो क्लोज करते समय यही बोलूँगा, अब वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा लिंक दिया है दोस्तों टेलीग्राम का, उसको भी जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर डेली बेसिस पे इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाता रहता हूँ। Thank you दोस्तों।